हेलो दोस्तों, श्टॉक मार्केट पैरडाइज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आज हम एक ऐसी बैंक के बारे में बात करेंगे, यह सा, मैंने कंपनी नहीं का, बैंक का है, क्योंकि यह यह बैंक है, और यह बैंक का आप जो रिजल्ट देखोगे, क्वार्टर 3 का, जो कि December 2021 के numbers हैं, बहुत ही सांदार आपको देखने को मिलें, अगर आप comparison करोगे इसके, last year के quarterly results से, तो बहुत ही सांदार return देखने को मिला है, almost double 76% आपको move देखने को मिला है, upside move देखने को मिला है, तो numbers जो हैं, बहुत अच्छे हैं, fundamental भी हम चेक करेंगे, किस तरीके से company क fundamental हैं, और क्या हम इसमें long term के लिए view बना सकते हैं, तो ये भी हम पूरे तरीके से analyze करेंगे, कि क्या हम इसे hold कर सकते हैं, आने बाले 2-5 साल के लिए, तो चलिए बात करते हैं, जिस bank की हम बात कर रहा हैं, इसका नाम है Yuko Bank, और इसका नाम आपने सुनाई होगा, banks में बहु तो भी investor है, उनको भी surprise कर दिया कि इतना बड़ा number हमें किस तरीके से देखने को मिला है, और आप देखो कि consistently, एक दो सालों से ये जो bank है, लगातार profit बना रही हो, अच्छे number में ये profit बना रही है, अगर बात करें यहां पर Yuko Bank की, तो हम introduction लेते हैं, किस तरीके से हमें ये bank देखने को मिलती है, देखिए, अगर हम ratio देखें, 2021 के लिए quarter 3 का जो result है, तो आप उसमें देखो कि capital adequacy ratio जो है 12.08% है, net interest margin 2.87% है, gross NPA, NPA का मतलब क्या होता है, non performing asset, ये भी मैं आपको video बनाऊंगा, जब पूरी हम series बनाएंगे, stock market for weakness, उसमें सब कुछ आपको detail में समझ म आजाएगा, gross non performing asset 9.80%, net non performing asset 2.97% और kasa ratio जो की current account जो की आप देखोगे deposit and current and saving account का जो total deposit होता है, अगर आप बो देखोगे, तो ये 38.91% निकल के आता है, तो ये सारा data हमें तो देखने को मिला ratios में, अब हम बात करें, branch network किस तरीके से देखने को मिलते हैं, company, sorry bank के, तो आप इंडिया, इसके आपको 300 branches देखने को मिलेंगी, all over the India, और 2300 ATM से हाला कि number बहुत कम है, ATM का, लेकिन ये जो bank है, धीरे धीरे गिरो कर रही, बहुत चोटी bank है, फिलाल तो आपको चोटी देखने को मिल रही है, लेकिन आने वाले time में हम expect कर सकते हैं कि ये एक दिन बहुत loan book किस तरीके से काम कर रही है, तो retail की अगर बात करें, retailers जो है 26% यहां से loan लेते हैं, MSME को ये bank allot करती है 26% of the loans, corporate and others को 26% almost allocate करती है, और agriculture के लिए 22% तो इस तरीके से loan book देखने को मिलती है, बैंक की, अगर आम यहां पे international business देखें, तो two overseas branches आपको देखने को मिलती है, जो क आपको other countries में देखने को मिल रही है, एक है Hong Kong में और दूसरी है Singapore में, तो यह दोनों आपको केवल overseas branches देखने को मिलेंगी, all over the world, या तो इंडिया में है यह bank, या फिर Hong Kong और Singapore में है, फिर अगर हम capital raise from government की बाते हैं, देखिए, जो भी banks होती है, उनको कही न कहीं से money तो raise करन पड़ता है, तो इस bank ने जो भारत सरकार से रोपया लिया है, तो यह कितना लिया है, देखिए, लास्ट अगर चार साल का data देखें, तो बहुत बार यहां से bank raise कर चुकी है, भारत सरकार से money, और इसकी वज़े से आप देखोगे कि equity capital जो है, यह increase हो गया है, एक हजार तो देखिए, अगर maximum stock open करें, तो आपको कुछ इस range में देखने को मिलेगा, अभी आपको यह 13 रोपय 55 पैसे पर देखने को मिल रहा है, अगर last one year का हम चार पैटन देखें, तो यह जो आप stock देख रहे हैं, ग्रीन में तो है, हलांकि लेकिन जो return है, बहुत ही काम है, इसने अच्छा move किया, तो बहुत ही सांदार यह return आपको दे सकती है, हलांकि इसको time बहुत जादा लगने बाला है, तो one year का chart pattern को इस तरीके से देखने को मिलता है, six month का chart pattern आपको red zone में देखने को मिलेगा, और यह आपको 1.45% का downside moment इसमें देखने को मिल रहा है, अगर हम यहां पर बात करें, किस तरीकी से हमें quarterly result देखने को मिले तो देखिए, quarterly result जो है, revenue और interest बहुत ही, यहां पर manage होने चाहिए, किसी भी company का अगर हम result देखते है, quarterly result, तो उसकी यह balance होने चाहिए, revenue जो है, और interest जो है, expenses जो है, यह balance होगी, तभी आप देखोगे, net profit company अच्छा जनरेट करती है, तो इस bank का अगर आप यहां पर revenue देखोगे, 3919 करोड revenue है, interest जो है, 2157 करोड का है, और expenses जो है, interest का बात है, जब भी bank की यह बात करते हैं, तो interest आता है, interest bank हमेशा लेती हैं और देती हैं, लेकिन जो other companies होती है, वो interest बगेरा नहीं लेती है, नहीं देती है, उनका जो major business होता है, वो तो product के उपर होता है, product अगर उनका sale होगी, product की, तो फिर वो revenue generate करेंगी, अगर नहीं होगी, तो फिर revenue generate नहीं होगी, expenses की अगर बात करें तो 1690 करोड का यहां पर expenses होते हैं, banking को, तो यहां पर अगर सब कुछ निकाल दें, सारे depreciation बगेरा, tax बगेर दिया है, और अगर comparison करें, last year के quarterly result से December 2020 से, जो की 35 करोड था, इसके अगर comparison करें, तो 775.8% के आसपास इसने upside moment किया है, बहुत ही सांदर हमें फिलाल में return देखने को मिला है, और यहां से आप देखो कि मार्च 2020 से यह जो bank है, लगातार इसका जो profit है, लगातार बढ़ता ही जा रहा है, और हो सकता है कि आने बाले time में, आने बाले, अगर quarter 4 का result देखें, तो यह भी आपको अच्छा देखने को मिले, तो फिर आप यहां पर notice करोगे, कि जो stock है, यह आपको upside move करता हुआ, देखने को मिल जाएगा, तो quarterly result हमें अच्छे देखने को मिलें, फिलाल तो banking के, इस banking के, और balance sheet की अगर बात करें, borrowing आप देखोगे, बहुती बड़ी नमबस में, 2,21,000 करोड की borrowing है, और 302 करोड भी यह negligible नहीं है, 302 करोड भी बहुत बड़ा नमबर होता है, तो borrowing भी बहुत ज़ाँ है कंपनी के उपर, reserve अगर आप देखोगे, बहुती ज़ादा क परोड की फिलाल में हमें देखने को मिल रही है, investor pattern की अगर बात करें, तो promoters जो है, इन्होंने तो पूरा ही यहां पर holding ले रखिया, अगर हम कहें, overall तो पूरी आपको holding देखने को मिलेगी, promoters की 95.39% यहां पर promoters आपको देखने को मिल रहा है, FII, foreign institutional investor 0.07, जो की negligible है, domestic institutional investor जो है 1.28% देखने को यहां पर मिलेंगे, और public जो है 3.26% है, बहुत सारे stock इंगे में public इतनी भी नहीं है, लेकिन बहुत सारे आपको stock ऐसे भी देखने को मिलेंगे, जिसमें public 50% है, तो फिलाल में आप देखो कि promoter ज्यादा यहां पर holding लिये हुआ है, और यह जो number से आप आपको सेम देखने को मिल रहे हैं, अगर Yuko Bank की हम overall view देखें किस तरीकी से हमें यह bank देखने को मिलती है, तो देखें market cap जो है, 16,177 करोड का Yuko Bank का stock का PE जो चल रहा है, 23.2 रोपे चल रहा है, ROCE की बात करें, 3.80% का ROCE है, return on capital expenditure, यह full form होता है, इसका, current price की अगर बात करें, CMP जो चल रहा है, तो 13.6 रोपे का भी stock आपको देखने को मिलेगा, 13.5 रोपे का यह फिलाल में आपको देखने को मिल रहा है, इसमें आपको 6 जरूर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर book value आप देखो कि 16.7 रोपे की है, जो की book value से भी नीचे trade कर रहा है, यह stock, ROE की बात क तो यह 0.35% फिलाल में देखने को मिल रही बहुत ही काम है बहुत ही ज़्यादा कम है अगर आपको इतनी जदा रेटर्न और इक्विटी मिलती है तो सब लोग आपको सजेश्ट करेंगे कि ऐसी कंपनी में आपको इंवेस्टमेंट नहीं करना चाहिए हालां कि बैंक जो है अ 16.4 रुपए का यह almost book value के पास में ही आपको देखने को मिला था यानि कि जो 52 बीक का अगर हम चायट देखें तो 16.7 रुपए से उपर यह गई ही नहीं है यह बैंक का जो हाई है book value से उपर गया ही नहीं 52 बीक की अगर बात करें तो low जो लगाया है 10.6 रुपीज का इसने करना चाहिए या नहीं तो देखें जो बैंकिंग यह इस टॉक आपको देखने को मिल रहा है यह आपको अच्छा मूब दे सकता है अगर इसी तरीके से अंबर नंबर्स देखने को मिले आने वाले quarterly result में अगर quarter on quarter यह company यह bank profit बनाती गई और आपको year on year अच्छी growth देखने क को मिली इस bank में तो फिर आप देखोगे जो 13 का stock है यह फिलाल चल रहा है यह 100 पर भी आपको जाता हुगा देखने को मिल जाएगा हाला कि बहुत ज्यादा इसको मैंनत करनी पड़ेगी बहुत ज्यादा time भी लग सकता है यहां पर हम बात करना है तू तू फाइव यह की द इसने upside movement दिखाना इस्टाइट किया अगर यह 16.5 रुपयर को क्रॉस करती है तो फिर इसको मैं आपको अच्छा upside movement आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि यह इसके लिए resistance है देखिए बहुत ज्यादा resistance है यह और यह almost आपको support level देखने को मिलेगा कुछ यह तो support level भी यह यह company अभी तक break नहीं कर पाई है और resistance भी यह break नहीं कर पाई है अगर जिस दिन यह break कर देगी यहां पर जरूर आपको support ब्रेक करता हुगा देखने को मिलेगा तो इसके उपर भी आपको नजर जरूर रखने है यूको बैंक के ऊपर और यह रही वीडियो यूको बैंक के मैं आपको बता दिया अगर इसके बाद भी आपको कोई doubt होता है कोई question होता तो आप comment कर दिना मैं आपके साथ एक question के answer कर दूँगा so thank you for watching this video दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक आप अपना खयाल रखें